नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करेंगे जुलाई 2022 की तेईस बड़ी भर्तियों के बारे में। इन सभी भर्तियों के लिए दोस्तों मेल और फीमेल दोनों ही अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों यदि आप दसवीं पास हैं या बारहवीं पास हैं या ग्रेजुएट हैं या आपके पास और भी कोई क्वालिफिकेशन है दोस्तों, तो आज की भर्तियों के लिए आप अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि प्रत्येक सरकारी नौकरी की रियल व ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों भर्तियों की पूरी इन्फॉर्मेशन समझने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहेगा। इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप सारी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कि आज की भर्तियों में किन किन पोस्ट की भर्ती होने जा रही है। तो गाइज आगे बढ़ते हैं। दोस्तों आज हम बात करेंगे तेईस बड़ी भर्तियों के बारे में। पहली भर्ती है दोस्तों पंचायती राज विभाग की और इसमें भर्ती होने जा रही है दोस्तों पंचायत सेक्रेटरी की। ग्रेजुएट कैंडिडेट इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। आयु सीमा रखी गई है चालीस साल। टोटल एक हज़ार तीन सौ पचानवे इसमें वैकेंसी है दोस्तों। सैलरी आपको एज पर रूल्स दी जाएगी। इस भर्ती में चार सौ रुपये से लेके पाँच सौ रुपये फीस है। इस भर्ती के लिए दोस्तों ऑलरेडी अप्लाई होना शुरू हो चुका है और इसकी लास्ट डेट है छः जुलाई। इसमें दोस्तों एग्जामिनेशन के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा और इस भर्ती के लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है और इसका लोकेशन है दोस्तों J&K। भर्ती नंबर दो है दोस्तों दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी की और इसमें दोस्तों भर्ती होने जा रही है प्लानिंग असिस्टेंट की, जूनियर इंजीनियर सिविल की, जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल तथा मैकेनिकल की, प्रोग्रामर की, जूनियर ट्रांसलेटर ऑफिशियल लैंग्वेज की एंड असिस्टेंट डायरेक्टर की इसमें भर्ती है दोस्तों। टोटल 279 वैकेंसी है। सैलरी आपको एज पर रूल्स दी जाएगी। इस भर्ती में एक हज़ार रुपये फीस है दोस्तों। इस भर्ती के लिए ऑलरेडी अप्लाई होना शुरू हो चुका है और इसकी लास्ट डेट है दस जुलाई। इसमें दोस्तों एग्जामिनेशन के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। इस भर्ती के लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है और इसका लोकेशन है दिल्ली। दोस्तों भर्ती नंबर तीन है डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर की और इसमें दोस्तों भर्ती होने जा रही है जूनियर इंजीनियर एग्रीकल्चर की। कैंडिडेट के पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए दोस्तों एग्रीकल्चर में इस भर्ती के लिए अप्लाई करने के लिए। अठारह साल से चालीस साल इसमें आयु सीमा है। 189 इसमें वैकेंसी है। सैलरी आपको एज पर रूल्स दी जाएगी। इस भर्ती में दो सौ पचास रुपये से लेके चार सौ पचास रुपये फीस है दोस्तों। इस भर्ती के लिए ऑलरेडी अप्लाई होना शुरू हो चुका है और इसकी लास्ट डेट है छः जुलाई। इसमें रिटन एग्जाम के बेसिस पे दोस्तों आपका सिलेक्शन होगा। इस भर्ती के लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है और इसका लोकेशन है दोस्तों RAJASTHAN.
भर्ती नंबर चार है दोस्तों पब्लिक सर्विस कमीशन की और इसमें भर्ती होने जा रही है दोस्तों माइंस इंस्पेक्टर ग्रुप सी की। इसमें कैंडिडेट के पास तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए माइनिंग का। 21 साल से 40 साल इसमें आयु सीमा दोस्तों 55 इसमें वैकेंसी है। सैलरी आपको एज पर रूल्स दी जाएगी। इस भर्ती में पच्चीस रुपये से लेके एक सौ रुपये फीस है। इस भर्ती के लिए ऑलरेडी दोस्तों अप्लाई होना शुरू हो चुका है और इसकी लास्ट डेट है चार जुलाई। इस भर्ती में एग्जामिनेशन के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। इस भर्ती के लिए दोस्तों आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है और इसका लोकेशन है उत्तर प्रदेश। दोस्तों भर्ती नंबर पाँच है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की। इसमें स्टेनोग्राफर की भर्ती होने जा रही है दोस्तों। इस भर्ती के लिए अप्लाई करने के लिए कैंडिडेट ग्रेजुएट होना चाहिए। मेल के लिए 21 साल से 35 साल आयु सीमा है, फीमेल के लिए 21 साल से 38 साल। टोटल चार सौ बावन वैकेंसी है। सैलरी आपको एज पर रूल्स दिया जाएगा। इसमें एक सौ रुपये फीस है दोस्तों। इस भर्ती के लिए दोस्तों आप 28 जून से अप्लाई कर पाएंगे। 27 जुलाई इसकी लास्ट डेट है। इसमें एग्जाम तथा स्किल टेस्ट के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। इस भर्ती के लिए दोस्तों आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है और इसका लोकेशन है JHARKHAND. दोस्तों भर्ती नंबर छः है MINISTRY OF DEFENCE की और इसमें भर्ती होने जा रही है दोस्तों वाशरमैन की तथा ट्रेड्समैन मेट की। कैंडिडेट दसवीं पास होना चाहिए दोस्तों इस भर्ती के लिए अप्लाई करने के लिए। 18 साल से 25 साल इसमें आयु सीमा है। 55 इसमें वैकेंसी है दोस्तों। सैलरी आपको एज पर रूल्स दी जाएगी। इस भर्ती में एक सौ रुपये फीस है। इस भर्ती के लिए दोस्तों ऑलरेडी अप्लाई होना शुरू हो चुका है। 25 जुलाई इसकी लास्ट डेट है। इसमें एग्जाम के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। इस भर्ती के लिए दोस्तों आपको ऑफलाइन अप्लाई करना है और ये भर्ती है दोस्तों मिलिट्री हॉस्पिटल CHENNAI की। दोस्तों भर्ती नंबर सात है DIRECTORATE OF CUL AFFAIRS की और इसमें दोस्तों पोस्ट का नाम है कल्चरल डेवलपमेंट ऑफिसर। क्वालिफिकेशन होनी चाहिए इस भर्ती के लिए, ग्रेजुएट होना चाहिए कैंडिडेट तथा साथ ही साथ कैंडिडेट के पास म्यूजिक में डिप्लोमा होना चाहिए। 21 साल से 38 साल इसमें आयु सीमा है। टोटल 22 वैकेंसी है। सैलरी आपको एज पर रूल्स दी जाएगी। दोस्तों इस भर्ती में एक सौ पचास रुपये से लेकर दो सौ पचास रुपये फीस है। दोस्तों इस भर्ती के लिए ऑलरेडी अप्लाई होना शुरू हो चुका है और इसकी लास्ट डेट है 11 जुलाई। इस भर्ती में एग्जाम तथा इंटरव्यू के बेसिस पे दोस्तों आपका सिलेक्शन होगा। इस भर्ती के लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है और इसका लोकेशन है ASSAM. दोस्तों भर्ती नंबर आठ है DIRECTORATE GENERAL ASSAM RIFLES की और इसमें दोस्तों भर्ती होने जा रही है हविलदार क्लर्क की, राइफलमैन वाशरमैन की, राइफलमैन आया की, राइफलमैन नर्सिंग असिस्टेंट की एंड अदर वेरियस पोस्ट की इसमें भर्ती होने जा रही है दोस्तों। क्वालिफिकेशन होनी चाहिए कैंडिडेट के पास दसवीं पास तथा आईटीआई या डिप्लोमा या बारहवीं पास तथा टाइपिंग नॉलेज होना चाहिए दोस्तों कैंडिडेट के पास इस भर्ती के लिए अप्लाई करने के लिए। 18 साल से 23 साल, 18 साल से 25 साल, 18 साल से 30 साल तक वाले कैंडिडेट इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। टोटल 1380 इसमें वैकेंसी है दोस्तों। सैलरी आपको एज पर रूल्स दी जाएगी। इस भर्ती में एक सौ रुपये से लेके दो सौ रुपये फीस है। दोस्तों, इस भर्ती के लिए ऑलरेडी अप्लाई होना शुरू हो चुका है और इसकी लास्ट डेट है बीस जुलाई। इसमें दोस्तों एग्जाम तथा स्किल टेस्ट के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। इस भर्ती के लिए दोस्तों आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है और इसका लोकेशन है ऑल इंडिया। दोस्तों, भर्ती नंबर नौ है एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया की और इसमें भर्ती होने जा रही है दोस्तों junior executive air traffic control की। क्वालिफिकेशन होनी चाहिए इस भर्ती के लिए BSc with physics and mathematics subject होनी चाहिए आपके पास। सत्ताईस साल इसमें आयु सीमा है, 400 इसमें वैकेंसी है। सैलरी आपको एज पर रूल्स दी जाएगी। इस भर्ती में दोस्तों एक सौ सत्तर रुपये से लेके एक हज़ार रुपये तक फीस है। इस भर्ती के लिए दोस्तों ऑलरेडी अप्लाई होना शुरू हो चुका है और इसकी लास्ट डेट है चौदह जुलाई। इसमें दोस्तों आपका ऑनलाइन टेस्ट तथा इंटरव्यू के बेसिस पे सिलेक्शन किया जाएगा और इस भर्ती के लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है और इसका लोकेशन है दोस्तों ऑल इंडिया। दोस्तों, आज की भर्ती नंबर 10 है MINISTRY OF DEFENCE की और एक ग्रुप सी पोस्ट की भर्ती है दोस्तों और इसमें भर्ती होने जा रही है लो डिवीजन क्लर्क की, स्टेनोग्राफर की, सिविलियन मोटर ड्राइवर की, ड्राफ्ट्समैन की, कुक की, ट्रांसलेटर की, बार्बर की एंड अदर पोस्ट की। इस भर्ती के लिए दोस्तों क्वालिफिकेशन रखी गई है दसवीं पास तथा बारहवीं पास कैंडिडेट इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। 18 साल से 25 साल तथा 18 साल से 27 साल इसमें आयु सीमा है दोस्तों। टोटल 101 वैकेंसी है। सैलरी आपको एज पर रूल्स दी जाएगी। इस भर्ती में पचास रुपये फीस है दोस्तों। इस भर्ती के लिए ऑलरेडी अप्लाई होना शुरू हो चुका है। 25 जुलाई इसकी लास्ट डेट है। इसमें एग्जाम तथा स्किल टेस्ट के बेसिस पे दोस्तों आपका सिलेक्शन होगा। इस भर्ती के लिए आपको ऑफलाइन अप्लाई करना है और इसका लोकेशन है मऊ स्टेशन यानी कि मध्य प्रदेश तथा बेलगांव यानी कि कर्नाटका। दोस्तों, भर्ती नंबर 11 है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की और इसमें भर्ती होने जा रही है दोस्तों जूनियर कोर्ट असिस्टेंट की। क्वालिफिकेशन होनी चाहिए इस भर्ती के लिए बैचलर डिग्री, 18 साल से 30 साल आयु सीमा है। टोटल 210 वैकेंसी है। सैलरी दोस्तों आपको एज पर रूल्स दी जाएगी। इस भर्ती में दो सौ पचास रुपये से लेके पाँच सौ रुपये फीस है। इस भर्ती के लिए दोस्तों ऑलरेडी अप्लाई होना शुरू हो चुका है। 10 जुलाई इसकी लास्ट डेट है। इसमें रिटन एग्जाम तथा स्किल टेस्ट और इंटरव्यू के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा दोस्तों। इस भर्ती के लिए दोस्तों आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है और इसका लोकेशन है दिल्ली। दोस्तों, आज की भर्ती नंबर 12 है national commission for Indian system of medicine की। ये भर्ती दोस्तों बेसिस के थ्रू होने जा रही है और इसमें भर्ती होने जा रही है दोस्तों ऑफिस असिस्टेंट की, जूनियर टेक्निकल ऑफिसर आयुर्वेदा की, जूनियर टेक्निकल ऑफिसर सिद्धा की, हिंदी ट्रांसलेटर की, आईटी एक्सपर्ट की, ई ऑफिस एक्सपर्ट की एंड अदर पोस्ट की। क्वालिफिकेशन होनी चाहिए दोस्तों इस भर्ती के लिए graduation, B A M S, B S M S, bachelor degree, master degree और आपकी क्वालिफिकेशन रेलेवेंट डिसिप्लिन में होनी चाहिए दोस्तों। इसमें आयु सीमा के बारे में नहीं लिखा गया है। सैलरी आपको एज पर Notification दी जाएगी। इस भर्ती में चार सौ पचास रुपये से लेके सात सौ पचास रुपये फीस है दोस्तों। इस भर्ती के लिए ऑलरेडी अप्लाई होना शुरू हो चुका है।
इस भर्ती की लास्ट डेट है दोस्तों 2 जुलाई 2022। इसमें टेस्ट एंड इंटरव्यू के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। इस भर्ती के लिए दोस्तों पहले आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है और इसके बाद आपको हार्ड कॉपीज़ दोस्तों ईमेल से भेजनी है। दोस्तों इस भर्ती का लोकेशन है नई दिल्ली। तो दोस्तों अब बात करेंगे भर्ती नंबर तेरह के बारे में। भर्ती नंबर तेरह है फैमिली कोर्ट की, यानी कि कुटुंब न्यायालय की, और इसमें भर्ती होने जा रही है दोस्तों असिस्टेंट ग्रेड थ्री की तथा स्टेनोग्राफर हिंदी की। ग्रेजुएट होना चाहिए कैंडिडेट इस भर्ती के लिए अप्लाई करने के लिए। 18 साल से 30 साल इसमें आयु सीमा दोस्तों। सैलरी आपको एज पर रूल्स दी जाएगी। इस भर्ती में कोई फीस नहीं है दोस्तों। इस भर्ती के लिए दोस्तों अप्लाई होना शुरू हो चुका है। 15 जुलाई इसकी लास्ट डेट है। इसमें एग्जाम तथा स्किल टेस्ट के बेसिस पे दोस्तों आपका सिलेक्शन होगा। इस भर्ती के लिए आपको बाई हैंड या ड्रॉप बॉक्स में आपको अपनी एप्लीकेशन ड्रॉप करनी पड़ेगी और इसका लोकेशन है दोस्तों दुर्ग यानी कि छत्तीसगढ़। दोस्तों भर्ती नंबर चौदह है नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी की और इसमें भर्ती होने जा रही है दोस्तों सिक्योरिटी गार्ड की, हॉस्टल वार्डन की तथा रिसर्च एसोसिएट की। और इस भर्ती के लिए क्वालिफिकेशन रखी गई है दसवीं पास, बारहवीं पास, मास्टर डिग्री, बैचलर डिग्री और आपकी क्वालिफिकेशन दोस्तों रिलेवेंट डिसिप्लिन में होनी चाहिए। अठारह साल से पैंतालीस साल इसमें आयु सीमा है। सैलरी आपको एज पर Notification दी जाएगी। इस भर्ती में छः सौ रुपये से लेके पच्चीस रुपये तक फीस है दोस्तों। इस भर्ती के लिए आप सत्ताईस जून से अप्लाई कर पाएंगे और इसकी लास्ट डेट है बीस जुलाई। इस भर्ती में टेस्ट इंटरव्यू के बेसिस पे दोस्तों आपका सिलेक्शन होगा। इस भर्ती के लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है और इसका लोकेशन है शिमला यानी कि हिमाचल प्रदेश। तो दोस्तों अब हम बात करेंगे भर्ती नंबर पंद्रह के बारे में। भर्ती नंबर पंद्रह है एच पी सी एल की, यानी कि हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड की, और इसमें भर्ती होने जा रही है दोस्तों मैकेनिकल इंजीनियर की, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर की, इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियर की, सिविल इंजीनियर की, केमिकल इंजीनियर की, इंफॉर्मेशन सिस्टम ऑफिसर की, सेफ्टी ऑफिसर की, फायर एंड सेफ्टी ऑफिसर की, क्वालिटी कंट्रोल ऑफिसर की, ब्लेंडिंग ऑफिसर की, चार्टेड अकाउंटेंट की, एचआर ऑफिसर की, लॉ ऑफिसर की, लॉ ऑफिसर एचआर की, मैनेजर सीनियर मैनेजर इलेक्ट्रिकल की। और दोस्तों इस भर्ती के लिए क्वालिफिकेशन होनी चाहिए बैचलर डिग्री या मास्टर डिग्री या डिप्लोमा या पीजी या सीए, और आपकी क्वालिफिकेशन दोस्तों रिलेवेंट डिसिप्लिन में होनी चाहिए। इस भर्ती के लिए 25 साल, 26 साल, 27 साल, 34 साल और सैंतीस साल तक वाले कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। इसमें 295 वैकेंसी है। सैलरी आपको बहुत ही बढ़िया दी जाएगी, एज पर रूल्स आपको सैलरी मिलेगी दोस्तों। इस भर्ती में एक हज़ार रुपये प्लस आपको फीस पे करना है। तेईस जून से दोस्तों इस भर्ती के लिए अप्लाई होना शुरू हो चुका है। बाईस जुलाई इसकी लास्ट डेट है दोस्तों। इसमें आपका सीबीटी होगा और इस भर्ती के लिए दोस्तों आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। इसका लोकेशन है दोस्तों मुंबई तथा ऑल इंडिया।
दोस्तों, भर्ती नंबर 16 है कोल इंडिया लिमिटेड की और इसमें दोस्तों मैनेजमेंट ट्रेनिंग की बहुत बड़ी भर्ती होने जा रही है दोस्तों। डिसिप्लिन के नाम है mining, civil, electronics and telecommunication system and EDP. इस भर्ती के लिए दोस्तों कैंडिडेट के पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए, आपके पास रेलेवेंट क्वालिफिकेशन होनी चाहिए दोस्तों। तीस साल इसमें आयु सीमा है, एक हज़ार पचास इसमें वैकेंसी है दोस्तों। सैलरी आपको एज पर रूल्स दी जाएगी। इसमें एक हज़ार रुपये प्लस फीस है। इस भर्ती के लिए तेईस जून से अप्लाई होना शुरू हो चुका है, बाईस जुलाई इसकी लास्ट डेट है। इसमें आपका गेट 2022 के बेसिस पे सिलेक्शन किया जाएगा। इस भर्ती के लिए दोस्तों आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है और इसका लोकेशन है ऑल इंडिया। दोस्तों आज की भर्ती नंबर सत्रह है सिंगरैनी कॉलोरीज कंपनी लिमिटेड की और इसमें जूनियर असिस्टेंट ग्रेड टू की भर्ती है दोस्तों। इस भर्ती के लिए बैचलर डिग्री कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। तीस साल इसमें आयु सीमा है दोस्तों, एक सौ सतहत्तर इसमें वैकेंसी है। सैलरी आपको एज पर रूल्स दी जाएगी। इस भर्ती में चार सौ रुपये फीस है। इस भर्ती के लिए दोस्तों ऑलरेडी अप्लाई होना शुरू हो चुका है। दस जुलाई इसकी लास्ट डेट है। इसमें रिटन टेस्ट के बेसिस पे दोस्तों आपका सिलेक्शन होगा। इस भर्ती के लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है और इसका लोकेशन है दोस्तों तेलंगाना। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं भर्ती नंबर 18 के बारे में। ये भर्ती दोस्तों municipal corporation and various department की भर्ती है। बेसिकली ये भर्ती होने जा रही है पब्लिक सर्विस कमीशन के थ्रू और इसमें दोस्तों पोस्ट का नाम है बिल्डिंग इंस्पेक्टर ग्रुप बी। इस भर्ती के लिए क्वालिफिकेशन रखी गई है डिप्लोमा इन आर्किटेक्चर। 18 साल से सैंतीस साल इसमें एज लिमिट है दोस्तों। 157 इसमें वैकेंसी है। सैलरी आपको एज पर रूल्स दी जाएगी। इस भर्ती में पाँच सौ रुपये से लेके पंद्रह सौ रुपये फीस है। इस भर्ती के लिए दोस्तों ऑलरेडी अप्लाई होना शुरू हो चुका है। आठ जुलाई इसकी लास्ट डेट है। इसमें रिटन एग्जाम के बेसिस पे दोस्तों आपका सिलेक्शन होगा। इस भर्ती के लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है और इसका लोकेशन है पंजाब। दोस्तों भर्ती नंबर 19 है बैंक ऑफ बड़ौदा की और इसमें भर्ती होने जा रही है दोस्तों रिलेशनशिप मैनेजर की, मैनेजर क्रेडिट एनालिस्ट की, manager corporate and institutional credit की। क्वालिफिकेशन रखी गई है इस भर्ती के लिए graduation and post graduation, C A, C M A, C F A तथा सी एस। इस भर्ती के लिए दोस्तों 25 साल से 30 साल, 28 साल से 35 साल तथा 35 साल से 42 साल तक वाले कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। 225 इसमें वैकेंसी है दोस्तों। सैलरी आपको एज पर Notification दी जाएगी। इस भर्ती में एक सौ रुपये से लेके छः सौ रुपये फीस है। 22 जून से दोस्तों इस भर्ती के लिए अप्लाई होना शुरू हो चुका है। 12 जुलाई इसकी लास्ट डेट है। इसमें एग्जाम या इंटरव्यू के बेसिस पे दोस्तों आपका सिलेक्शन होगा। इस भर्ती के लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है दोस्तों और इसका लोकेशन है ऑल इंडिया।
तो गाइज अब हम बात करेंगे भर्ती नंबर 20 के बारे में। भर्ती नंबर 20 है आईडीबीआई बैंक की और इसमें दोस्तों भर्ती होने जा रही है मैनेजर ग्रेड बी की, assistant general manager grade C की तथा deputy general manager grade D की। और इसमें फंक्शनल एरियाज हैं दोस्तों आईएमडी, प्रीमिसेस तथा सिक्योरिटी, एडमिनिस्ट्रेशन राजभाषा, fraud risk management, digital banking and emerging payments, finance and accounts, information technology and MIS, legal, risk management, ISG तथा ट्रेजरी। और इस भर्ती के लिए दोस्तों क्वालिफिकेशन होनी चाहिए ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन और आपकी क्वालिफिकेशन रेलेवेंट डिसिप्लिन में होनी चाहिए। इस भर्ती के लिए 28 साल से 40 साल, 25 साल से 35 साल, 35 साल से 45 साल तक वाले कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। 226 इसमें वैकेंसी है दोस्तों। सैलरी आपको एज पर Notification दी जाएगी। इस भर्ती में दो सौ रुपये से लेके एक हज़ार रुपये फीस है। 25 जून से दोस्तों आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। 10 जुलाई इसकी लास्ट डेट है। इसमें इंटरव्यू के बेसिस पे दोस्तों आपका सिलेक्शन होगा। इस भर्ती के लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना दोस्तों और इसका लोकेशन है ऑल इंडिया। दोस्तों भर्ती नंबर 21 है एजुकेशन डिपार्टमेंट की और ये भर्ती है दोस्तों board of secondary and higher secondary education की। इसमें भर्ती होने जा रही है दोस्तों मल्टी टास्किंग स्टाफ की, लोअर डिवीजन क्लर्क की तथा स्टेनोग्राफर की। दसवीं पास तथा बारहवीं पास कैंडिडेट इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। 18 साल से 45 साल इसमें आयु सीमा है। सैलरी आपको एज पर रूल्स दी जाएगी। इस भर्ती में कोई फीस नहीं है दोस्तों। 24 जून से आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। 12 जुलाई इसकी लास्ट डेट है। इसमें एग्जाम तथा स्किल टेस्ट के बेसिस पे दोस्तों आपका सिलेक्शन होगा। इस भर्ती के लिए आपको बाई हैंड या बाई पोस्ट अप्लाई करना है और इसका लोकेशन है दोस्तों एल्टो बेटिम यानी कि गोवा। तो दोस्तों अब बात करेंगे भर्ती नंबर 22 के बारे में। भर्ती नंबर 22 दोस्तों पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट की एंड अदर वेरियस डिपार्टमेंट की भर्ती है ये। इसमें दोस्तों पब्लिक सर्विस कमीशन के थ्रू ये भर्ती होने जा रही है और इसमें पोस्ट का नाम है सीनियर असिस्टेंट। क्वालिफिकेशन होनी चाहिए इस भर्ती के लिए बैचलर डिग्री होनी चाहिए कैंडिडेट के पास, साथ ही साथ कैंडिडेट के पास कंप्यूटर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का सर्टिफिकेट होना चाहिए दोस्तों, यानी कि ओ लेवल सर्टिफिकेट होना चाहिए कैंडिडेट के पास। 18 साल से सैंतीस साल इसमें आयु सीमा है। 198 इसमें वैकेंसी है। सैलरी आपको एज पर रूल्स दी जाएगी। पाँच सौ रुपये से लेके पंद्रह सौ रुपये इसमें फ़ीस है। इस भर्ती के लिए ऑलरेडी अप्लाई होना शुरू हो चुका दोस्तों। 5 जुलाई इसकी लास्ट डेट है। इसमें रिटन टेस्ट के बेसिस पे दोस्तों आपका सिलेक्शन होगा। इस भर्ती के लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है दोस्तों और इसका लोकेशन है पंजाब। तो दोस्तों अब बात करेंगे भर्ती नंबर 23 के बारे में। ये लास्ट वैकेंसी है दोस्तों। ये भर्ती है MINISTRY OF DEFENCE की, ग्रुप सी पोस्ट की ये भर्ती है दोस्तों और इसमें भर्ती होने जा रही है लोअर डिवीज़न क्लर्क की, एमटीएस मैसेंजर की, एमटीएस सफ़ाई वाला की, एमटीएस चौकीदार की तथा एमटीएस दफ्तरी की। इस भर्ती के लिए दसवीं पास तथा बारहवीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। 18 साल से 25 साल इसमें आयु सीमा दोस्तों। सैलरी आपको एज पर रूल्स दी जाएगी। इस भर्ती में कोई फीस नहीं है दोस्तों। इस भर्ती के लिए ऑलरेडी अप्लाई होना शुरू हो चुका है। 19 जुलाई इसकी लास्ट डेट है। इसमें एग्जाम तथा स्किल टेस्ट के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा दोस्तों। इस भर्ती के लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है दोस्तों और इसका लोकेशन है हेडक्वार्टर साउथर्न कमांड यानी कि पुणे। तो गाइज ये था सौ डिटेल आज की तेईस बड़ी भर्तियों का। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों यदि आप दूसरों का भला चाहते हैं तो आज की इस वीडियो को अपने दोस्तों और जानकारों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों thank you so much video देखने के लिए।